हाय फ्रेंड्स तो बनाते हैं टेस्टी स्पॉन्जी सूजी की इडली। तो लेना है आपको दो कटोरी सूजी, बारीक वाली, एक कटोरी दही, खट्टा होगा तो बहुत अच्छा रहेगा, एक चम्मच चीनी, स्वाद के अनुसार नमक, अच्छे से मिक्स कर लें आपस में दही और सूजी को। फिर डालें उसमें उसी कटोरी से एक कटोरी पानी और फिर से मिक्स करके 10 मिनट के लिए ढक के रख दें, जिससे सूजी अच्छे से फूल जाए। ये इंस्टेंट सूजी की इडली खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इसे breakfast में, बच्चों के टिफ़िन में आराम से रख सकते हैं। सूजी अच्छे से फूल गई है। अब उसी कटोरी से एक कटोरी और पानी डाल दें, अच्छे से मिक्स कर लें। फिर डालें इसमें आधे चम्मच बेकिंग सोडा और थोड़ा सा पानी डाल के फिर से अच्छे से मिक्स कर लें। बैटर बिल्कुल रेडी है। अब इसे ग्रीस की हुई इडली मोल्ड में डालकर स्टीमर में हमें 15 से 20 मिनट के लिए स्टीम करनी है मीडियम टू हाई फ्लेम पर। स्टीमर को पहले ही प्रीहीट करके रख लें और बस रेडी हो जाएगी आपकी टेस्टी रुई जैसी सॉफ्ट इडली। ये Recipe को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी और इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching, bye bye.